सोयाबीन साप्ताहिक रिपोर्ट। पिछला सप्ताह शुरुआत सोमवार महाराष्ट्र सोलापुर पाँच हजार चार सौ दस रुपये पर खुला था और शनिवार शाम पाँच हजार तीन सौ पचास रुपये पर बंद हुआ। बीते सप्ताह के दौरान सोयाबीन में मांग न रहने से माइनस साठ रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट दर्ज की गई। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कमजोरी के बीच सीमित मांग के चलते सोयाबीन में इस सप्ताह गिरावट दर्ज की गई। एमपी महाराष्ट्र के प्लाटों ने सौ माइनस एक सौ पचास रुपये क्विंटल भाव घटाए। अमेरिकी सरकार द्वारा उम्मीद से कम बायोफ्यूल मैंडेट के चलते खाद्य तेलों में गिरावट आई। खाद्य तेलों में कमजोरी देख प्रोसेसर्स ऊंचे भाव में माल लेने से बचते नजर आए। मई महीने में सोयाबीन का निर्यात चौंसठ प्रतिशत बढ़कर दो दशमलव नौ एक लाख टन पहुंचा। लॉजिस्टिक और गुणवत्ता संबंधी लाभ के कारण दक्षिण पूर्व एशिया प्रमुख आयातक रहा है। बांग्लादेश और दक्षिण कोरिया भारतीय सोयामील के शीर्ष आयातक रहे हैं। मानसून में देरी से सोयाबीन की बुवाई पिछले वर्ष के मुकाबले पिछड़ी। तेईस जून तक देश में मात्र निन्यानवे हजार हेक्टेयर में सोयाबीन की बुवाई हुई, जबकि पिछले वर्ष इसी समय एक दशमलव पाँच पाँच लाख हेक्टेयर में बुवाई हो चुकी थी। महाराष्ट्र सरकार ने किसानों को बारिश आने तक बुवाई रोकने के लिए कहा है। क्या बढ़ेंगे भाव? मौसम विभाग का मानना है कि आने वाले सप्ताह में मानसून रफ्तार पकड़ेगी। सोयाबीन उत्पादक राज्यों में सोयाबीन की बुवाई पकड़ेगी रफ्तार। आने वाले सप्ताह में किसान सोयाबीन की बुवाई में व्यस्त रहेगा, जिससे सोयाबीन की आवक सीमित रहेगी। विदेशी बाजारों के साथ खाद्य तेलों में सुधार की उम्मीद है, जिसके चलते सोयाबीन में भी एक सौ पचास माइनस दो सौ रुपये सुधार देखने को मिलेगी। पर्याप्त सप्लाई सीमित मांग के चलते एक तरफा तेजी की उम्मीद न करें।